जय श्री राम। जी हाँ, Sociology with Dhruv Dixit channel में मैंने आपसे कहा था मैं राम पे रोज आपके साथ चर्चा करूँ। हालाँकि राम इतने विस्तृत हैं, इतने महान हैं कि उनके बारे में कुछ लिखना पढ़ना बहुत ही कष्टप्रद है, दुरूह कार्य है। जहाँ से भी हम राम के बारे में चर्चा करते हैं एक अलौकिक प्रकाश आता है। फिर भी ये एक छोटा सा प्रयास है। श्री राम भारतीय समाज के जननायक हैं। जी हाँ, भारतीय समाज के जननायक हैं, विश्व गुरु हैं, विश्व नायक हैं, ब्रह्म हैं, पूर्ण ब्रह्म हैं। राम का अर्थ ही है जन संबोधन। हर भारतीय का मन राम नाम का साक्षी है। ऐसा कोई भी भारतीय नहीं है जो राम नाम से साक्षी ना हो। हम किसी से भी जब मिलते हैं तो अभिवादन स्वरूप राम राम कहते हैं। दुख में हे राम, पीड़ा में अरे राम, लज्जा में हाय राम। जब कुछ अशुभ होता है तो उसमें अरे राम राम। शपथ जब ले दिलाई जाती है तो राम की दुहाई दी जाती है। आज भी गाँव में कहते हैं खाओ राम की सौगंध, तुम जो कह रहे हो सच कह रहे हो। अज्ञानता हो जाती है, कोई भूल हो जाती है तो हम कहते हैं राम जाने। अनिश्चितता, जब निश्चित नहीं होते तो भी राम भरोसे की बात की, ठीक है राम भरोसे है, जो होगा अच्छा होगा। अचूकता, वैद्य कहता है ना ये रामबाण दवा है, अचूक है, मतलब इसका कोई तोड़ नहीं है, इससे रोग आपका दूर हो जाएगा, रामबाण। और मृत्यु के लिए राम नाम सत्य है। जो गरीब होते हैं, निर्बल होते हैं, कमजोर होते हैं, उनका बल, उनका साहस राम होता है। तो राम के सहारे ही भव सागर पार करते हैं। जिसके कोई नहीं है, जिसका कोई नहीं, अनाथ है, अनाथ है, बेसहारा है, उसके साथ राम है। और जब हम सुशासन की बात करते हैं, जब हम सुशासन की बात करते हैं तो रामराज की भी बात होती है। अर्थात आदि काल से वर्तमान तक राम इतने सरल सहज रूप में भारतीयों के जीवन में समाहित हैं कि 135 करोड़ भारतीयों के कण कण में राम बस चुके हैं। राम शब्द को लेकर ही बच्चा बच्चा राम का ये भारत में कहावत चल रही है। श्री राम लीला प्रभु हैं, ब्रह्मांड के कण कण में विराजमान असंख्य श्रद्धालुओं की आस्था और विश्वास के केंद्र, जन जन के हृदय सम्राट प्रभु श्री राम भगवान विष्णु के सातवें अवतार माने जाते हैं। त्रेता युग में लगभग ग्यारह हजार वर्षों, ग्यारह हजार वर्षों तक इस पावन धरा पे भगवान राम रहे। श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम तो हैं, लेकिन भारत के सबसे बड़े समाजशास्त्री भी हैं। एक समाजशास्त्री का काम सिर्फ सामाजिक संबंधों, प्रकारों, संरचना, क्रियाओं को परिभाषित करना ही नहीं होता, वरन उन्हें सुदृढ़ करना भी होता है। और समाज को संगठित करने के साथ ही साथ सामाजिक संबंधों में प्रगाढ़ता लाते हुए समाज को नियंत्रित करना भी है। हमारे यहाँ जितने भी समाजशास्त्री हुए हैं, अगस्त कॉम्टे से लेके वर्तमान एंथनी गिडेंस तक, सभी ने सिर्फ समाज को परिभाषित ही किया है। समाज के अवधारणात्मक पक्ष बताए हैं। इन सभी ने समाज को कीजिए के लिए सैद्धांतिक आयाम के रूप में अपने विचार प्रस्तुत किए। ऐसा करना चाहिए, ऐसा कीजिए, ये उनके थ्योरेटिकल थॉट थे। लेकिन श्री राम पहले और अंतिम ऐसे समाजशास्त्री हैं जिन्होंने राम राज का आदर्श समाज के एक समान नागरिक रूप में करके समाज की सदशक्तियों को संगठित करने के साथ ही साथ एक नागरिक के भीतर शौर्य, संघर्ष व पराक्रम को जागृत करके रावण रूपी विधर्मी तत्वी तत्वों को अर्थात सामाजिक व्याधियों को विनाश करने का सैद्धांतिक विवेचन प्रायोगिक रूप में प्रस्तुत किया। परिवार की जब बात आती है, हर कोई कहता है मेरा बेटा राम जैसा होना चाहिए, मेरा भाई राम जैसा होना चाहिए। महिलाएँ कहती हैं मेरा पति राम जैसा होना चाहिए, माँ कहती है मेरा बाल गोपाल राम जैसा होना चाहिए, मित्र कहते हैं राम जैसा होना चाहिए, चाहे वो सुग्रीव हो चाहे केवट हो। केवट होता है कि मेरे सारे नाविक राम जैसे हों। ये अलग अलग भाव हैं, मतलब सम, समाज के जितने भी सामाजिक भाव हैं, पारिवारिक भाव हैं, सभी को राम ने जिया है। समाजशास्त्री के मानता है कि समाज में धर्म, जाति, लिंग, अमीर गरीब में कोई भेदभाव ना हो। ये इसका दृष्टांत सबसे पहले राम जी ने रखा था। समाज में सामाजिक समरसता की स्थापना के लिए सामाजिक नियंत्रण, परंपरा, धार्मिक आदर्शों की स्थापना राम के समय से ही की गई है। त्रेता युग में श्री राम ने केवट और सबरी के साथ जो आत्मीयता प्रस्तुत की वह बताती है कि त्रेता युग में समाज का संचालन कैसे हो और आगे भी कैसे चले। श्री राम ने इसे स्वयं करके समाज को प्रेरित किया। उन्होंने समानता के इतने बड़े अनुयायी थे, श्री राम समानता के बहुत बड़े अनुयायी थे कि युद्ध में भी आपने कहीं कहीं अस्त्रविहीन रावण पर शस्त्र उठाना उचित नहीं समझा। श्री राम ने युद्ध में भी आदर्श और मर्यादा का पालन किया है, जो एक मानवीय आदर्श या मानवीय मर्यादा के प्रतीक है। इसलिए हम कहते हैं राम जीवन के आधार है। प्रख्यात समाजशास्त्री राधा कमल मुखर्जी ने मूल्यों के समाजशास्त्र की जो विवेचना की है वो वास्तव में श्री राम के बताए गए मूल्य ही हैं। सबरी के झूठे बेर खाकर प्रभु ने समाज को एक मानवीय संदेश देकर बताया कि समाज को जाति, भाषा, प्रांत या अन्य किसी भी आधार के भेदभाव को प्रकृति से समाप्त कर संपूर्ण समाज को एकात्म सूत्र में बांधना चाहिए। आपने चौदह वर्ष के वनवास में उत्तर भारत से दक्षिण भारत की पदयात्रा कर आश्रित समाज का समापन कर समाज में सुरक्षा और देवत्व की अविरल धारा का प्रवाह किया। इसलिए कहा जाता है श्री राम सबसे बड़े समाजशास्त्री हैं। समाज का चिंतन करते हैं, समाज का <clears throat> लेखन करते हैं, समाज के नियम बताते हैं, समाज को संगठित करते हैं, समाज को नियंत्रित करते हैं, सामाजिक प्रक्रिया, सामाजिक संबंधों को प्रगाढ़ता के साथ जोड़ने का काम श्री श्री राम ने कहा। इसलिए कहा जाता है कि श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम है। इसलिए मैंने समाजशास्त्री के रूप में श्री राम को सबसे बड़ा समाजशास्त्री समाजशास्त्री बताया और हम सभी समाजशास्त्र के विद्वानों को, हम सभी समाजशास्त्र के विद्यार्थियों को श्री राम के समाजशास्त्री पक्ष को भी देखना चाहिए। वीडियो आपको कैसा लगा इसे शेयर कीजिए, इसमें कमेंट्स दीजिए और लाइक कीजिए।